जय हिंद बच्चों, जैसा कि आप लोग जान रहे हैं क्लास ट्वेल्व maths में जो कि झारखंड बोर्ड के बच्चे हैं उसके लिए वर्मा guess पेपर से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सॉल्व किया जा रहा है। चूँकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सिर्फ इसमें आंसर दिया गया है और इसका डिटेल में डिस्कशन मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, जिसके चलते आप ठीक तरह से समझ सकें और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें, क्योंकि आप लोगों को 40 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसमें पूछा जाएगा। और जहाँ तक सब्जेक्टिव वाली बात है तो सब्जेक्टिव का सॉल्यूशन जो है guess पेपर में बहुत ही बढ़िया ढंग से दिया गया है, आप इसे देखकर समझ सकते हैं। फिर भी अगर आप इसमें दिक्कत पाते हैं या आपको दिक्कत होती है तो कमेंट के माध्यम से या क्वेश्चन का पिक आप भेजिए, मैं ज़रूर कोशिश करूंगा कि उसका आंसर आप लोगों के पास जल्द से जल्द पहुंचा दूं। तो जैसा कि हम लोग बना रहे थे रिलेशन और फंक्शन का एमसीक्यू यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बना रहे थे, इसमें पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था क्वेश्चन नंबर टेन तक का सॉल्यूशन हमने आप लोगों को बताया था। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर इलेवन और उसके बाद के प्रॉब्लम को देखेंगे। तो बच्चों यहाँ पर f x equal to three है, यह आपका चूँकि थ्री कांस्टेंट है इसीलिए यह आपका कांस्टेंट फंक्शन कहलाएगा। इसमें ये मेमोरी बेस्ड पर है। चूँकि कांस्टेंट फंक्शन का डेफिनेशन हमने आप लोगों को बताया था कि क्या होता है कि ये function which is in the form of f x equal to c, c आपका क्या है, कांस्टेंट है। यहाँ पर सिर्फ थ्री ही नहीं, फोर फाइव सिक्स सेवन कुछ भी आ जाए, कभी-कभी के भी लिखा जाए या आपको कहा जाए कि के कांस्टेंट है, तो ऐसी स्थिति में यह फंक्शन जो होता है आपका कांस्टेंट फंक्शन होता है। इसके बाद अगर हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में, तो ट्वेल्व में आपका देखिए दिया गया है क्या कि यहाँ पर आपका एक फंक्शन है और एफ जीरो का वैल्यू निकालना है आपको। तो क्या करेंगे हम लोग, सिंपल x के जगह पर जो है जीरो पुट कर देंगे, तो यह जीरो का square minus zero plus seven हो जाएगा, तो इसका वैल्यू हमको सेवन मिल जाता है। तो यहाँ पर सेवन जहाँ हमारा आंसर है वही करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि let R be the relation on N, N में डिफाइन है, एन आपका क्या है, नेचुरल नंबर है, defined by x plus two y equal to eight, तो x plus two y equal to eight है आपका, और यहाँ पर यह डिफाइन है आपका नेचुरल नंबर में। नेचुरल नंबर में one two three four five six इस तरह से हम लोग लिखते हैं, ये आपका नेचुरल नंबर।
अब कहता है कि the domain of R, R का डोमेन, इसका डोमेन क्या होगा? तो डोमेन कहने का मतलब क्या हुआ, x का वैल्यू। अगर हम इसको ऐसे लिखें two y equal to eight minus x हो जाएगा और y का जो वैल्यू हो जाएगा ये आपका एट माइनस एक्स बाय आपका टू हो जाएगा। अब यहाँ पर ये जो रिलेशन है आपका डिफाइन है आ एन पे, यानी कि इसका डोमेन भी एन है और ये इसका कोडोमेन भी आपका एन ही है। तो अब यहाँ पर सोचिए कि x का क्या-क्या वैल्यू रखने से y का वैल्यू नेचुरल नंबर मिले। अगर आप x का वैल्यू यहाँ वन रख देते हैं, जैसे eight minus one by two equal to seven by two, जो कि आपका नेचुरल नंबर नहीं होता है, तो इसीलिए यहाँ वन को नहीं रख सकते हैं। यहाँ पर हम टू रख सकते हैं, उसके बाद फोर रख सकते हैं, उसके बाद सिक्स रख सकते हैं। और एट अगर रखते हैं तो eight minus eight by two equal to zero हो जाता है, जो कि नेचुरल नंबर नहीं है। तो इस स्थिति में हम क्या देख रहे हैं, सिर्फ तीन ही ऑप्शन हमको मिल रहा है जो कि x का मान हो सकता है, और जिसके चलते y भी नेचुरल होगा और x भी आपका नेचुरल नंबर ही है। अब यहाँ पर नेचुरल नंबर होना चाहिए, तो इसीलिए हमारा करेक्ट आंसर जो हो जाएगा टू फोर सिक्स हो जाएगा। टू फोर सिक्स हमको वन में देखने को मिलता है। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में देखिए क्या कह रहा है कि ये जो रिलेशन आर है ये एल वन और एल टू दो हमने लाइन लिया हुआ है और इस तरह से है कि एल वन जो है परपेंडिकुलर आपका एल टू है, तो क्या यह जो है आपका किस तरह का रिलेशन है। तो यहाँ पर हम लोग सोचते हैं कि रिफ्लेक्सिव होने के लिए हमको क्या चाहिए। रिफ्लेक्सिव होने के लिए L जो है रिलेटेड टू एल वन होना चाहिए। क्या L1 जो है परपेंडिकुलर टू एल वन पर हो सकता है? क्या कोई एक लाइन मान लीजिए L1 है और यही लाइन क्या इस पर परपेंडिकुलर हो सकता है? तो नहीं हो सकता है, ये आपका फॉल्स हो गया, यानी कि यह जो है रिफ्लेक्सिव आपका नहीं है। साइमेट्रिक देखते हैं, तो साइमेट्रिक में रूल क्या कहता है कि L1 perpendicular to L2 अगर हो तो क्या इस L2 को परपेंडिकुलर हम L1 कह सकते हैं? तो भैया यस कह सकते हैं। देख लीजिए क्या कि अगर मान लीजिए एक लाइन है आपका L1, दूसरा लाइन है आपका L2, अगर L1 जो है परपेंडिकुलर है L2 पर, तो यहाँ पर निश्चित रूप से यह L2 जो है L1 पर भी परपेंडिकुलर है, तो ये साइमेट्रिक आपका क्या है, ट्रू है। ये आपका क्या है, ट्रू है, साइमेट्रिक ये हो सकता है। अब इसके बाद देखा जाए रिफ्लेक्सिव में क्या होता है कि हमारा L1 perpendicular L2 हो, उसके बाद L2 जो है परपेंडिकुलर आपका L3 हो, तो ये क्या आपका L1 और L3 एक दूसरे पर परपेंडिकुलर हो सकता है? तो ये हो सकता है अगर यह आपका डिफाइन हो, कहाँ पर, 3D में डिफाइन हो तो यह हो सकता है, लेकिन अगर 2D में डिफाइन हो तो ये नहीं हो सकता है, ये नहीं हो सकता है। तो अब हम लोग देख लेते हैं कि the set of all line in a plane, plane में बोल रहा है, तो प्लेन में देखिए कि L1 जो है L2 का परपेंडिकुलर है, और फिर L2 के परपेंडिकुलर जो है आपका L3 है। ये L1 और L3 जो है कैसा हो जाता है, पैरेलल हो जाता है, परपेंडिकुलर नहीं रहता है। तो ये आपका रिफ्लेक्सिव भी नहीं है। अब ढूंढते हैं कौन सा ऑप्शन सही होना चाहिए। ये दूसरा नंबर में ही कह रहा है कि सिमेट्रिक है but neither reflexive nor transitive, तो ये हम करेक्ट आंसर 2 को चुन लेंगे। बात समझ में आ गई आप लोगों को। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 15, तो 15 में क्या कहता है कि let f and g be one one onto function. अगर f और g जो है one one onto function हो तो f composition g भी वन वन ऑन टू फंक्शन ही होगा। ये आपको कंपोजिशन ऑफ फंक्शन के प्रॉपर्टी में बताया गया है। अगर आप रिलेशन फंक्शन को शुरू से देखना चाहते हैं तो मेरे साइट पर आप लोगों को मिल जाएगा इसका लेक्चर, आप घर बैठे देख सकते हैं और समझ सकते हैं। तो ये हमारा आंसर, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, यह भी आपका वन वन ऑन टू होगा। इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 16 में चलते हैं। तो 16 में देखिए ये फंक्शन आपका दिया गया है और ये डिफाइन है आर से लेकर आर तक। Then f, f is, f क्या है आपका, अब हमने बताया था पिछले वीडियो में भी कि अगर यह आपका लीनियर इक्वेशन हो और यह आपका are to are में ही डिफाइन हो तो यह निश्चित रूप से आपका क्या हो जाएगा, वन वन और ऑन टू दोनों हो जाएगा। अगर ये एन से एन में डिफाइन हो तो नहीं हो सकता है, ये आपका वन वन ऑन टू नहीं हो सकता है। इसीलिए याद रखिएगा इसका डोमेन और कोडोमेन बहुत ही महत्व रखता है इसका वन वन और ऑन टू होने में। इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर 17 है, यह 17 आपका डाउटफुल क्वेश्चन है। इसमें डाउट क्या है कि बोला कि this then is equal to, ये क्वेश्चन ही इनकम्प्लीट है। तो बच्चों यहाँ पर जो आपका answer four none of these दिया गया है, सबसे पहले क्वेश्चन ही इनकम्प्लीट है, इसीलिए कहा नहीं जा सकता है कि क्या इसका ऑप्शन होगा, तो इसको स्किप करके आप लोग आगे बढ़िए।
इसमें उलझने से कोई फ़ायदा नहीं है। अब क्वेश्चन नंबर 18 में देखते हैं क्या कि ए आपका एक सेट दिया गया है जिसमें वन टू थ्री फोर और ये फाइव दिया गया है। कहता है a relation R is defined by R जो है आपका कैसे डिफाइन है, एक्स वाई ऑर्डर्ड पेयर है, सच that x और वाई जो है ए से आया हुआ है, यहीं से आया हुआ है, और कहता है एक्स लेस देन वाई है आपका। तो ये किस तरह का रिलेशन है? तो सबसे पहले रिफ्लेक्सिव होने के लिए हमारा x जो है रिलेटेड टू x होना चाहिए। तो क्या x को हम लेस देन x बोल सकते हैं? क्या फोर को लेस देन फोर बोल सकते हैं? नहीं बोल सकते हैं। फाइव को लेस देन फाइव बोल सकते हैं? नहीं बोल सकते हैं। इसीलिए यह जो है आपका फॉल्स हो गया, इसीलिए यह रिफ्लेक्सिव रिलेशन आपका नहीं है। अब साइमेट्रिक में देखते हैं, तो साइमेट्रिक में कहता है कि अगर x रिलेटेड टू y हो तो इसका मतलब x लेस देन y होगा। अब क्या y को लेस देन x लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते हैं। Y को x से रिलेटेड हम लोग नहीं लिख सकते हैं, ये आपका फॉल्स हो जाएगा। क्यों भैया? क्योंकि देखिए एग्जाम्पल, अगर फोर लेस देन फाइव है तो क्या आप फाइव को लेस देन फोर लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते हैं, इसीलिए यह साइमेट्रिक भी नहीं है। ट्रांजिटिव, तो ट्रांजिटिव के लिए हम लोग जानते हैं कि अगर x लेस देन y हो और y लेस देन z हो तो निश्चित रूप से x लेस देन z हो जाएगा, यानी कि यह आपका ट्रांजिटिव है। ये क्या है आपका? ट्रांजिटिव है। अब हम लोग आंसर में ढूंढते हैं, ये थ्री जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, तो नाइनटीन में देखिए टू फोर सिक्स एट यह ए में डिफाइन है। ए में कौन कौन से एलिमेंट हैं? टू फोर सिक्स और एट है। और R is a relation defined on A as, R में देखिए क्या क्या दिया गया है, टू फोर है, फोर टू है आपका, फोर सिक्स है और सिक्स फोर है। ओके, तो ये कैसा रिलेशन है? तो यहाँ ये तो बता रहा है कि ये साइमेट्रिक है, तो क्या है भैया? ये साइमेट्रिक है। चूँकि यह आपका रिफ्लेक्सिव तो हो नहीं सकता है। रिफ्लेक्सिव होने के लिए टू टू होना ज़रूरी है, फोर फोर होना ज़रूरी है, सिक्स सिक्स होना ज़रूरी है, एट एट होना ज़रूरी है, तो हो ही नहीं सकता है। अब उसके बाद ट्रांजिटिव में देख लीजिए, फोर सिक्स लेते हैं, सिक्स फोर लेते हैं, तो इस दोनों से फोर फोर आपको मिलता है, जो कि है ही नहीं, तो रिफ्लेक्सिव भी नहीं है आपका। इसलिए हमारा सिर्फ और सिर्फ एक ऑप्शन बच जाता है क्या, कि यह आपका सिमेट्रिक है।
इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में देखिए कि पी क्यू आर दिया गया है, which of the following is equivalence relation on A. तो इसमें से कौन इक्विवेलेंस रिलेशन है? तो सबसे पहले हमको रिफ्लेक्सिव होने के लिए पी पी क्यू क्यू और आर आर चाहिए। पी पी क्यू क्यू नहीं है इसमें, है ना, क्यू क्यू नहीं है इसमें, तो ये तो नहीं होगा। दूसरा में देखते हैं पी पी है, पी पी ही नहीं है, पी पी नहीं है, तो ये रिफ्लेक्सिव होगा ही नहीं। इक्विवेलेंस होने के लिए रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव तीनों होना ज़रूरी है। इसमें हम देखते हैं पी पी है, क्यू क्यू है, आर आर है। अब पी क्यू है तो क्यू पी नहीं है इसमें, देख रहे हैं ना, सिमेट्रिक होने के लिए पी क्यू के बदले में क्यू पी आना चाहिए, तो ये भी सिमेट्रिक नहीं है। तो इसलिए कोई एक चीज़ नहीं हो, जैसे रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव में तीनों में से कोई एक चीज़ नहीं होगा तो वो आपका इक्विवेलेंस रिलेशन हो ही नहीं सकता है। तो तीनों तो इक्विवेलेंस रिलेशन नहीं है, तो इसका मतलब फोर हमारा सही आंसर है। तो उम्मीद करते हैं कि आप इसे ठीक तरह से समझ गए होंगे। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 21। तो भैया यह 21 जो है आपका डाउटफुल है, इसको स्किप करने में ही फ़ायदा है, इसमें ज़्यादा दिमाग मत लगाइए। थोड़ा सा आगे पीछे होने से इसमें सुधार हो सकता है। जैसे कि अगर आपको यहाँ पर एफ कंपोजिशन जी पूछ दे या जी कंपोजिशन एफ पूछ दे, तब हम क्या कहते हैं इसमें से किसी आंसर को सेलेक्ट कर सकते हैं। ये क्वेश्चन ही आपका पूरा नहीं दिया गया है। तो इस तरह का हालांकि बहुत सारा क्वेश्चन आपके बुक में भी है, आर एस अग्रवाल बुक में भी है। अगर आप लेक्चर को शुरू से अंत तक देखे होंगे तो आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा और इसको भी आप लोग निकाल लेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पर 22 में क्या कह रहा है कि the function जो है एन से लेकर एन तक defined f x equal to two x. तो शुरू से ही हम बताते आ रहे हैं कि अगर फंक्शन एन से लेकर एन तक हो, आर से लेकर आर तक रहता तो यह लीनियर इक्वेशन जो है आपका निश्चित रूप से वन वन और ऑन टू होता, लेकिन यहाँ नेचुरल नंबर है। नेचुरल नंबर में हमारा डाउटफुल हो जाता है। ये आपका वन वन तो हो जाएगा, जैसे x का वैल्यू वन रखिए तो y का वैल्यू टू इंटू वन निकलेगा, टू रखिए तो फोर निकलेगा, थ्री रखिए तो सिक्स निकलेगा। ये वन वन तो हो जाता है लेकिन ऑन टू नहीं होता है। क्यों नहीं होता है ऑन टू, इसका कारण देखिए। जैसे एफ एक्स इक्वल टू हमारा टू एक्स है और इसके बाद y equal to two x लिख सकते हैं, x का वैल्यू y बटे टू लिख सकते हैं। यहाँ x भी नेचुरल नंबर है और y भी आपका नेचुरल नंबर है। अब देखिए यहाँ पर आप y के बदले में y के लिए वन ले लीजिए तो ये वन बाय टू हो जाएगा, यानी x का वैल्यू वन बाय टू हो गया और इस x का value one by two natural number का एलिमेंट है ही नहीं, यानी कि एक वन के चलते जो है यह फैल हो जाता है। Y में जो एक एलिमेंट वन है उसका pre image one by two निकलता है, जो वन बाय टू जो है इसमें है ही नहीं इसके डोमेन में, इसीलिए यह आपका नॉट वन टू होगा लेकिन वन वन होगा। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, तो ट्वेंटी थ्री में देखिए यहाँ पर which of the following have inverse, inverse किसका है? तो इनवर्स जब भी होता है वन वन और ऑन टू फंक्शन का ही इनवर्स होता है। तो बच्चों यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि चार एलिमेंट के लिए वन का टेन, टू का टेन, ये आपका मैनी वन फंक्शन हो जाता है, तो वन वन नहीं है इसीलिए पहला नहीं हो सकता है। यहाँ पर चार एलिमेंट है, इसमें भी चार एलिमेंट है, लेकिन यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि फाइव का भी फोर इमेज है, सेवन का भी फोर इमेज है, तो ये भी आपका मैनी वन हो गया। क्या हो गया? ये मैनी वन हो गया। अगर डेफिनेशन याद होगा तो आपको ठीक तरह से समझ में आ रहा होगा। यहाँ पर भी चार एलिमेंट है, यहाँ भी चार एलिमेंट है और हर एक का संबंध एक से है। एक का संबंध जो है एक से है, चार का संबंध जो है ग्यारह से है, पाँच का संबंध जो है तेरह से है। तो यह आपका वन वन और ऑन टू फंक्शन होगा, इसीलिए यह थ्री नंबर को हम लोग सेलेक्ट करेंगे जो कि आपका फंक्शन है जिसका इन्वर्स एग्जिस्ट करेगा। वन वन ऑन टू होगा तभी उसका इन्वर्स हमको मिलेगा। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर थ्री हो जाएगा। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर जो दिया गया है इसका ऑप्शन गलत है। कैसे गलत है? यहाँ पर बोला एक्स वाई और एक्स जो है ग्रेटर देन वाई, तो ये x अगर ग्रेटर देन, जैसे मान लिया जाए कि यहाँ फाइव जो है ग्रेटर देन किससे हो जाए, वन से हो जाए, तो क्या वन ग्रेटर देन फाइव हो सकता है? नहीं हो सकता है, ये चीज़ नहीं हो सकता है। और यह कह रहा है कि सिमेट्रिक है इसका आंसर, तो भैया ये सिमेट्रिक हो ही नहीं सकता है, ये बहुत ज़्यादा तो ट्रांजिटिव हो जाएगा, है ना, ट्रांजिटिव ही होगा, इसीलिए इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा थ्री हो जाएगा। तो इसको सुधार कर लीजिएगा।
इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 25। तो क्वेश्चन नंबर 25 में आपका क्या दिया गया है कि ए और आर, ये relation A A, A B, A C और बी सी दिया गया है। Be a relation on A, then R, R क्या है आपका? सबसे पहले तो साइमेट्रिक नहीं है ये, तो यहाँ माफ़ करेंगे, सबसे पहले तो ये रिफ्लेक्सिव नहीं है, रिफ्लेक्सिव को यहाँ से उड़ा दीजिए, क्योंकि रिफ्लेक्सिव होने के लिए ए ए चाहिए, बी बी चाहिए और इसमें सी सी चाहिए। अब साइमेट्रिक देखते हैं तो ए बी है तो बी ए एग्जिस्ट करना चाहिए, बी ए इसमें कहीं है ही नहीं, तो ये साइमेट्रिक भी नहीं है। उसके बाद ट्रांजिटिव के लिए ए हम लोग क्या देख रहे हैं कि ए ए तो खुद में ट्रांजिटिव है, अगर ए बी है तो बी से शुरू होने वाला बी सी है आपका, तो बी बी यहाँ से हटने के बाद ए सी मिलता है, ए सी यहाँ तो मिल रहा है, तो इसका मतलब ट्रांजिटिव को फुलफिल कर रहा है यह। उसके बाद बी सी देखते हैं तो सी से शुरू होने वाला इसमें कोई दूसरा एलिमेंट नहीं है। उसके बाद अगर ए सी से देखते हैं तो सी से शुरू होने वाला कोई दूसरा एलिमेंट नहीं है। तो इस स्थिति में यह ट्रांजिटिव तो लग रहा है और मेरे ख्याल से निश्चित रूप से यह ट्रांजिटिव रिलेशन है। हालांकि यह ट्रांजिटिव होना चाहिए, लेकिन ऑप्शन में आपका फोर दे दिया गया है जो कि डाउटफुल है। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन जो है ये क्वेश्चन नंबर 26। तो क्वेश्चन नंबर 26 में आप देखिए क्या दिया गया है, the relation R in the set A of all the books in library of a college given by R equal to X Y, X and Y have the same number of pages. तो सेम नंबर ऑफ पेजेज है, है दो बुक में, एक्स एक बुक लिए, वाई एक बुक लिए, तो इस तरह का रिलेशन कैसा रिलेशन होगा? तो ये आपका इक्विवेलेंस रिलेशन होगा, क्योंकि एक्स रिलेटेड टू एक्स हो ही सकता है जो कि रिफ्लेक्सिव बताता है आपको। अगर एक्स रिलेटेड टू वाई है तो वाई रिलेटेड टू एक्स हो ही सकता है जो कि आपका सिमेट्रिक है, और ट्रांजिटिव तो होगा ही आपका, है ना। एक्स रिलेटेड टू वाई है और वाई रिलेटेड टू जेड है, तो यह निश्चित रूप से एक्स, एक्स रिलेटेड टू आपका जेड हो जाएगा, यानी एक्स और जेड में पेज की संख्या बराबर होगी। एक्स और वाई में पेज की संख्या बराबर हो और वाई जेड में पेज की संख्या बराबर हो तो निश्चित रूप से एक्स जेड में पेज की संख्या बराबर होगी। तो यह रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है, ट्रांजिटिव भी है, तो इसीलिए यह आपका इक्विवेलेंस रिलेशन है। अब यहाँ पर देखिए कि एफ कंपोजिशन जी एक्स आपको निकालना है, जिसमें एफ एक्स कॉस थीटा दिया गया है, जी एक्स आपका एक्स स्क्वायर दिया गया है। तो यहाँ पर एफ लिखकर जी एक्स लिख देंगे और जी एक्स के बदले में हम लोग देखिए एक्स का स्क्वायर लिख सकते हैं। अब यानी एफ एक्स के बदले में एफ एक्स यानी एफ एक्स स्क्वायर आ गया है, तो कॉस एक्स का स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर कॉस एक्स का स्क्वायर हमको थ्री में देखने को मिल रहा है, तो थ्री हमारा सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट में देखिए एन से लेकर एन तक है और यह लीनियर इक्वेशन है, तो निश्चित रूप से यह वन वन तो होगा लेकिन ऑन टू नहीं होगा। इसीलिए यह जो आपका दिया गया है वन वन और ऑन टू भी यह बोल रहा है बच्चों, यह ऑन टू नहीं होगा। कैसे नहीं होगा मैं इसे आपको प्रूव करके दिखाता हूँ। y equal to three x plus four लिए, अब y minus four by three equal to क्या हो गया, x हो गया, है ना। Y का वैल्यू देखिए वन तो ले ही सकते हैं जो कि नेचुरल नंबर में डिपेंड करता है, तो x का वैल्यू क्या निकलता है one minus four by three यानी माइनस थ्री बाई थ्री जो कि माइनस वन निकलता है। और ये माइनस वन जो है n का एलिमेंट नहीं है, यानी कि वन का प्री इमेज माइनस वन मिलता है जो कि इसके डोमेन में नहीं है, इसीलिए यह आपका ऑन टू नहीं होगा, यह नॉट ऑन टू होगा, वन वन और ऑन टू होगा। इसका आंसर सुधार के आप वन लिख लीजिएगा। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, तो ट्वेंटी नाइन में देखा जाए कि ये function f x equal to two x plus seven दिया गया है और एफ इनवर्स एक्स निकालना है आपको, तो इसको y equal to two x plus seven लिखिए, इसको y मानकर, और y माइनस सेवन, सेवन को इधर ला दिए, उसके बाद यह टू एक्स हो गया, अब ये टू भी इधर आ गया तो हमारा सिर्फ x बचा, इसी x को हम लोग f इनवर्स x लिख सकते हैं, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा y माइनस सेवन, या तो इसको x minus seven by two भी लिख सकते हैं, y के जगह पर हम x रिप्लेस कर सकते हैं, तो x minus seven by two हमको फोर में देखने को मिलता है, तो यही हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगर इसमें डाउट होता है आपको कि कैसे निकाल दिए सर, तो इसके पूरे वीडियो को देखिए, रिलेशन फंक्शन के पूरे वीडियो को पूरा हमने आप लोगों को बताया है। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी, ये थर्टी जो है रिपीट है, ये क्वेश्चन नंबर टू जो आपको बताया गया है सेम क्वेश्चन नंबर टू के तरह यह आपका थर्टी भी है। तो यहाँ टू को देखकर आप लोग समझ गए होंगे पिछले वीडियो में, उसी तरह से थर्टी भी आपका हो जाएगा।
इसके बाद थर्टी वन जो है आपका, इसमें देखिए ए जो आपका दिया गया है वन टू थ्री दिया गया है और बी जो है आपका वन टू वन टू और टू थ्री और उसके बाद वन थ्री, ये सब एलिमेंट ऑर्डर्ड पेयर में दिए गए हैं। अब ये कैसा रिलेशन है? तो सबसे पहले ये रिफ्लेक्सिव तो नहीं है होगा। तो भैया यहाँ पर हम देखते हैं कि रिफ्लेक्सिव यहाँ तीसरा नंबर में सिर्फ ट्रांजिटिव की बात कर रहा है। ये वन टू है तो टू वन होना चाहिए, टू वन इसमें नहीं है, यानी कि साइमेट्रिक भी यह नहीं है, रिफ्लेक्सिव भी नहीं है। तो क्या हमको लग रहा है कि ये ट्रांजिटिव ही होगा। और यहाँ पर not transitive, not transitive, neither reflexive neither symmetric और not transitive, transitive है इसके लिए देख सोच सकते हैं। वन टू है तो टू थ्री भी है, तो वन थ्री इसमें एग्जिस्ट कर रहा है, तो यह निश्चित रूप से आपका क्या है, ट्रांजिटिव है। तो उम्मीद करते हैं कि इसे भी आप लोग ठीक तरह से समझ गए होंगे। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू जो कि थ्री ऑलरेडी हम लोग पहले बना चुके हैं, यह रिपीट किया गया है। तो यहाँ पर देखिए थ्री हमने डिस्कस किया है पिछले वीडियो में, इसे आप देख लिए होंगे संभवतः, अगर नहीं देखे हैं तो ज़रूर देख लीजिए। वन से लेकर टेन तक का सॉल्यूशन इसके ठीक पहले वाले वीडियो में है। तो यह आपका रिपीट है, है ना। तो इसका आंसर जो होगा यही फोर हो जाएगा, ना तो वन वन होगा ना तो यह ऑन टू होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव का रिपीटेशन जो है आपका थर्टी थ्री में है। तो फाइव जिस तरह से है आपका उसी तरह से यहाँ थर्टी थ्री भी आपको दे दिया गया है। इसका आंसर जो है आपका थ्री हो जाएगा। इसके बाद आर जो है इस सेट में डिफाइन है, वन टू टू वन है, तो निश्चित रूप से यह क्या है आपका साइमेट्रिक है। One two two one, one two है तो टू वन भी एग्जिस्ट कर रहा है, तो यह आपका क्या हो जाएगा, साइमेट्रिक हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में देख सकते हैं आप कि R be the relation in the set A, R कोई रिलेशन है इस सेट में given by R equal to mod of A minus B is multiple of four. और यहाँ जो है ये रिलेशन किसमें डिफाइन है, जेड में। तो जेड में हमारा क्या क्या आता है, negative number, negative integer, positive integer, है ना, और उसके बाद जीरो, यही है आपका Z, negative natural number, positive natural number और जीरो। तो ये जो है आपका जो दिया गया है मल्टीपल ऑफ फोर, ये आपका इक्विवेलेंस रिलेशन ही होगा, क्योंकि अगर फोर, अगर इसमें क्या होता है ए रिलेटेड टू ए, यानी कि अगर ए में माइनस ए करें तो यह जीरो होता है जो कि फोर से डिविजिबल है, तो इसीलिए यह आपका रिफ्लेक्सिव भी है। साइमेट्रिक क्या होता है, अगर हम फोर रिलेटेड टू एट कर दें तो यह निश्चित रूप से एट रिलेटेड टू फोर भी हो जाएगा। इसका डिफरेंस जो है आपका माइनस फोर और इसका डिफरेंस जो है प्लस फोर आता है। दोनों ही आपका जो है किससे डिविजिबल है, फोर से डिविजिबल है, यानी फोर एट से रिलेटेड है तो एट फोर से रिलेटेड है, इसीलिए यह आपका सिमेट्रिक है। उसी तरह से यह ट्रांजिटिव भी हो जाएगा। तो इस तरह से ये हमारा इक्विवेलेंस रिलेशन हो जाता है। इसके बाद यहाँ पर यह जो क्वेश्चन है आपका आर दिया गया है relation on the set A, तो आर कैसा रिलेशन है, तो ये कह रहा है कि रिफ्लेक्सिव है। तो भैया रिफ्लेक्सिव होने के लिए one one two two three three four four को होना चाहिए। आर देखिए रिलेशन है और यहाँ आर को पूछ रहा है ए में डिफाइन है तो कैसा रिलेशन है, तो ये किसी हालत में रिफ्लेक्सिव तो नहीं हो सकता है, इसीलिए इसका आंसर जो है आपका गलत दिया गया है, है ना। और हम इसको जो है ये कह सकते हैं वन थ्री है तो थ्री वन भी है, फोर टू है तो टू फोर है, टू थ्री है तो थ्री टू नहीं है, तो ये आपका सिमेट्रिक भी नहीं है और नॉट सिमेट्रिक तो किसी हालत में होगा ही नहीं। यहाँ फंक्शन होने का भी चांस नहीं बनता है क्योंकि one four two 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 दो का इमेज जो है ये यूनिक नहीं है आपका, हमेशा यूनिक इमेज होना चाहिए। देखिए दो का इमेज फोर भी है, दो का इमेज तीन भी है, तो ये फंक्शन भी नहीं है। तो इसलिए हम इस तीनों में से तो किसी को नहीं है कहेंगे। और यहाँ ट्रांजिटिव है कि नहीं इसके लिए हम लोग देख सकते हैं कि थ्री से वन वन नहीं है। देखिए वन थ्री लिए और थ्री वन लिए, तो इसमें थ्री थ्री को हटा दिए तो वन वन हमको मिलना चाहिए, वन वन भी नहीं है, तो ये ट्रांजिटिव भी नहीं है, तो ये इसलिए यह क्वेश्चन जो है आपका गलत है। इसके बाद देख लीजिए यहाँ पर आपका ये मॉडुलस फंक्शन है आपका। मॉडुलस फंक्शन जो है ना तो वन वन होता है और ना ही आपका ऑन टू होता है, इसको हमेशा याद रखिए। इसके बाद आपका यहाँ भी उसी तरह का है कि एक आपका एफ एक्स दिया गया है, एफ एक्स जो है आपका क्या दिया गया है, कॉस एक्स दिया गया है, और जी एक्स जो है आपका मॉड ऑफ एक्स दिया गया है, और इसमें जी कंपोजिशन एफ निकालना है। तो यहाँ जी एफ एक्स के बदले में हम क्या लिख सकते हैं, कॉस एक्स लिख सकते हैं, और यही कॉस एक्स जो है आपका किस में चला आएगा, मॉड में चला आएगा इसके आधार पर। तो कॉस मॉड कॉस एक्स देख लेते हैं कहाँ पर है, तो मॉड कॉस एक्स आप देख रहे हैं यहाँ पे है, तो यही हमारा सही आंसर हो जाएगा, ना कि हमारा ये सही आंसर होगा। तो ध्यान दीजिएगा ये हमारा सही आंसर नहीं होगा अगर हम जी कंपोजिशन एफ लिखते हैं तो, चूँकि एफ एक्स को पहले लिखना पड़ेगा कॉस एक्स, और कॉस एक्स को इस तरह से बिठाते हैं तो मॉड में आता है, तो इसका सही आंसर जो है हमारा वन हो जाएगा।
इसके बाद हमारा लास्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है ये आपका जैसा कि 39 आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर एफ इनवर्स निकालना है, f x equal to two x minus one है और एफ इनवर्स एक्स निकालने का रूल अगर नहीं पता है तो ध्यान से देख लीजिए, इसको वाई मान लीजिए आप, अब फिर एक्स का मान निकाल लीजिए आप, एक्स का मान निकाल लीजिए, तो इस x को हम f इनवर्स क्या लिखेंगे, x लिखेंगे, और यहाँ जहाँ जहाँ y है वहाँ पर हम लोग x पुट कर देंगे तो यही f इनवर्स निकल जाएगा, इनवर्स फंक्शन, जो कि हमको यहाँ पर टू में देखने को मिल रहा है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग इस के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को समझ गए होंगे। फिर भी अगर आपको कहीं भी डाउट रहता है तो आप हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए, मैं कोशिश करूंगा कि आपकी समस्या का समाधान करूं। और इसके बाद जो है very short answer type question, ये बच्चों आप खुद से बनाइए। अब फिर भी अगर आपको दिक्कत आ जाती है कहीं इस सब प्रॉब्लम में, तो या तो आप हमको इसका पिक या इमेज खींचकर भेज दीजिए मेरे व्हाट्सएप नंबर पर, मैं कोशिश करूंगा जल्दी से जल्दी आपको सॉल्व कर दूं। मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको मेरे शॉर्ट वीडियो में मिल जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप इसे समझ गए होंगे। तो अगले वीडियो में हम लोग जो है इनवर्स ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो बात को मैं यहीं पे विराम देता हूँ। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।